Bigg Boss 18 में होगी वैम्पायर की एंट्री। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Vivian Dsena की, जो कि अब प्रोमो में कहते नजर आए हैं कि कलर्स का बेटा हूँ और सबका बाप बनने आ रहा हूं। Bigg Boss 18 में फैंस एक्साइटेड हो गए हैं। ऐसे में हर कोई जानना चाहता है सालों से गायब Vivian Dsena क्या कर रहे थे, आखिर वो कौन है, कहां से की थी उन्होंने अपने करियर की शुरुआत। तो चलिए आपको बता दें कि Vivian Dsena मध्य प्रदेश के उज्जैन के रहने वाले हैं, जिन्होंने साल 2008 में टीवी सीरियल से अपना डेब्यू किया था। उनका पहला शो कसम से था। हालांकि Vivian को पहली पॉपुलैरिटी टीवी शो प्यार की एक कहानी से मिली थी। इस शो में उन्होंने वैम्पायर का किरदार निभाया था, जिसे फैंस ने काफ़ी पसंद भी किया। इसके बाद उन्हें मधुबाला, एक इश्क में जुनून, उडारिया, शक्ति अस्तित्व के एहसास जैसे टीवी शोज में देखा जा चुका है। शक्ति अस्तित्व के एहसास की की बात करें तो Vivian के साथ रुबीना नजर आई थी और दोनों का जो ये शो था बहुत ही ज़्यादा पसंद किया था और फैंस को इनकी लव स्टोरी भी काफ़ी अलग लगी थी। इसके अलावा रियलिटी झलक दिखला जा एट और खतरों के खिलाड़ी सेवन में भी नजर आ चुके हैं। अब वो सलमान खान के शो Bigg Boss 18 में अपना दमखम दिखाने वाले हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की मानें तो Vivian को काफ़ी समय से बिग बॉस की तरफ से ऑफर मिल रहे थे, लेकिन अब जाकर उन्होंने इस शो के लिए हामी भरी है। वहीं उन्होंने पर्सनल लाइफ की अगर बात करें तो उन्होंने बीते दिनों ही अब जो है वो इस्लाम कबूल कर लिया है। उन्होंने अपनी पत्नी वाबिज दोराबजी से शादी की साल 2013 में और 16 में दोनों का तलाक हो गया और अब उन्होंने इजिप्ट की पूर्व पत्रकार नौरन से शादी रचा ली है और वो अब एक बेटी के पिता भी है और वो अपनी ज़िंदगी इजिप्ट में ही बिता रहे थे और अब वो टीवी की दुनिया में फिर से कर रहे हैं कमबैक और वो अब एक बार फिर से छाने के लिए हैं तैयार। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक साल 2019 में Vivian ने इस्लाम धर्म अपना लिया था। उनका कहना था कि उन्हें नमाज पढ़ने में शांति और सुकून मिलता है। बहरहाल, कैसा लगा वीडियो, क्या है आपकी राय, ज़रूर बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए Gossip Town.